नमस्कार आप देख रहे हैं भारत टाइम्स न्यूज और मैं हूँ आपके साथ मानवी ठाकुर नारायन पुर जिले की ग्राम छोटे डोंगर में सभी शास्की विद्यालियों में 14 नमंबर को बाल दिवस बड़े ही उत्सहा और उमंग के साथ मनाए गया विद्यालिय समस्त की शिक्षक शिक्षेकाओं और चात्र चात्राओं द्वारा सर्व प्रथम देश की प्रथम प्रधान मंतरी पंडित जवाहरलाल नेहरू के चायचित्र में पूजा अरचुनकर दीप परचलित कर किया गया तत्वशात चात्र चात्राओं द्वारा देश के प्रथम प्रधान मंत्री पंडित जवाहरलाल नहरू की जीवनी पर प्रकाश्टा लागया। बाल दिवस की मौके पर एक लव्य विद्याल्य की बच्चों की द्वारा मनमोहक सांस्कृति करिक्रम की प्रस्तुती भी दी गई। वहीं विद्याले के शिक्षकों द्वारा बाल दिवस की मौके पर बच्चों को उद्धोधन करते हुए पंडित जवाहरलाल नहरू के आदर्श पर चलने की प्रेड़ना दी विद्यार्दिगाड सभी मिलकर इस दिवस को परतिवर्श मनाया जाता है आज हमारे विद्याले में बाल दिवस की सुब आउशर पर यहां पर सभी चात्र चात्राओं और शिक्षक को द्वारा यहां मंच में बहुत सारी कारिक्रम आयोजित किये गए जहां पर सभी बच्चे सभी प्रतिभागी यहां पर भाग ले रहे हैं और सिक्षक एवं चात्र चात्राओं उन्हें प्रोच साहित कर रही है और आज का दिन हमारे देशीले बहुत ही गौरव का दिन है क्योंकि आज के दिन हमारे भारत देश के प्रतम प्रधान मंत्री जवाहरलाल नहरुजी का जन्म हुआ था और आज के दिन उन्होंने अपने जयन्ती के दिन को ही हमारे बाल दिवस के रुप में हमारे भारत देश में लागू किया था और हमारे प्रधान मंत्री जी के द्वारा यह जो जयन्ती मनाने का निर्णा लिया गया था वो आज तक हमारे भारत देश में मनाया जा रहा है और आज जो है सांस्कितिक कारिकरम और 14 नमबर बाल दिवस के उपलक्ष में आयोजन रखा गया है जिसके तहट जो है बच्चो द्वारा उनके मंदरणजन के संदरू सांस्कितिक कारिकरम कराया जा रहा है अब भोजन की विववस्ता की गई है हमारे इमारस छोटे डोंगर में सवतन्द भार्दत के हमारे पहले प्रदानमंत्री पंदे जवाल नहरू जी द्वारा उनका जनम दिवस भी है और आज के दिन जो है उनको वो बच्चों से ज़्यादा प्यार करते थे इसलिए उनको चाचा नहरू भी कहा जाता है इसी उपलक्ष में उन्हों नही इस दिवस को लागव किया था कि बच्चों के लिए बाल दिवस के रूप में इस दिन को मनाये जाएगा और यहीं जो है आज करकर हम चंद सालित किया जा रहा है